Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात करें हमारे daily current affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स पिनेकल और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 11 अप्रैल 2022। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर था इसका फुटबॉल। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि पहली महिला पाकिस्तानी ग्रैमी विजेता कौन बनी है? करेक्ट आंसर था इसका अरोज आफ्ताब। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देख लो आज के सेशन के लिए। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने अटल इनोवेशन मिशन एम को कब तक जारी रखने की मंजूरी दी है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, मार्च 2023। डिटेल्स देख लो। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मार्च 2023 तक अटल इनोवेशन मिशन एम को जारी रखने की मंजूरी दी है। एम के विस्तार के साथ मिशन को 10,000 अटल टिंकरिंग लैब एटीएल के साथ साथ 101 अटल इंक्यूबेशन सेंटर एआईसी की स्थापना सहित अतिरिक्त एकीकृत लक्ष्य भी दिए गए हैं। Mission Atal new India challenge के माध्यम से 200 स्टार्टअप्स को भी सपोर्ट करेगा। इस प्रक्रिया में कुल 2000 प्लस करोड़ रुपए का बजट खर्च किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दी मैवरिक इफेक्ट नामक पुस्तक किसने लिखी है? करेक्ट आंसर इसका option number C, Harish Mehta. Details देख लो। दी मैवरिक इफेक्ट नामक पुस्तक हरीश मेहता द्वारा लिखी गई है। यह हार्पर कॉलिंस इंडिया द्वारा प्रकाशित किया गया है। पुस्तक National Association of Software and Service Companies NASSCOM के निर्माण की एक आधिकारिक जीवनी है, जो सॉफ्टवेयर और आईटी सेवा कंपनियों का एक शीर्ष निकाय है। यह नैसकॉम की अनकही कहानी बताता है, जिसे 1988 में बनाया गया था और इसने भारत में आईटी क्रांति का मार्ग प्रशस्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, 11 अप्रैल। डिटेल्स देख लो। तो राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस हर साल 11 अप्रैल को मनाया जाता है। यह दिवस व्हाइट रिबन अलायंस इंडिया की एक पहल है, जो यह सुनिश्चित करने के लिए है कि महिलाओं को गर्भावस्था और प्रसव के दौरान देखभाल की उपलब्धता और पर्याप्त पहुंच होनी चाहिए। यह दिन राष्ट्रपिता मोहनदास करमचंद गांधी की पत्नी कस्तूरबा गांधी की जयंती भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, महिलाओं, कारीगरों और शिल्पकारों की प्रतिभा को प्रोत्साहित करने के लिए किस संस्थान ने अवसर पहल शुरू की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर है इसका option number B, Airport Authority of India. Details देख लो।
तो भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने महिलाओं, कारीगरों और शिल्पकारों की प्रतिभा को प्रोत्साहित करने और उन्हें सही अवसर प्रदान करने के लिए अवसर पहल शुरू की। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अवसर का मतलब है airport as venue for skilled artisans of the region. इस योजना के तहत डबल ए आई संचालित हर एक हवाई अड्डे पर 100 से 200 वर्ग फीट का क्षेत्र निर्धारित किया गया है। स्वयं सहायता समूहों को एक एक कर 15 दिनों की अवधि के लिए यह स्थान आवंटित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानवाधिकार परिषद में किस देश की सदस्यता को निलंबित करने का प्रस्ताव पारित किया है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, रूस। डिटेल्स देख लो। तो संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मानवाधिकार परिषद में रूस की सदस्यता को निलंबित करने का प्रस्ताव पारित किया है। 93 देशों ने प्रस्ताव के पक्ष में मतदान किया, 24 ने प्रस्ताव के खिलाफ मतदान किया। उसके अलावा भारत, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और मालदीव मतदान से दूर रहे। चीन ने प्रस्ताव के खिलाफ मतदान किया। इस प्रस्ताव को यूक्रेन, अमेरिका, यूरोपीय संघ और कई लैटिन अमेरिकी देशों द्वारा रखा गया था। यूक्रेन के बूचा शहर में हाल ही में सामूहिक कब्रें और मानव अधिकारों की ज्यादती पाए जाने के बाद यह प्रस्ताव आया है। रूस 2020 में मानवाधिकार परिषद के लिए चुना गया था। ये पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा लीबिया एकमात्र सदस्य राज्य है जिसे 2011 में यूएनएचआरसी ने निलंबित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, राष्ट्रीय रिमोट सेंसिंग सेंटर इसरो ने भुवन आधार पोर्टल विकसित करने के लिए किस सरकारी निकाय के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? करेक्ट आंसर है इसका option number C, UIDAI। Details देख लो। तो आधार जारी करने वाली संस्था UIDAI और national remote sensing centre ISRO ने तकनीकी सहयोग के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह सेंटर भुवन आधार पोर्टल विकसित करेगा जो पूरे भारत में आधार केंद्रों की जानकारी और स्थान प्रदान करेगा। तकनीकी सहयोग के लिए भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और एनआरएससी इसरो हैदराबाद के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राज्य सरकार ने भ्रष्टाचार विरोधी मोबाइल ऐप 1064 भ्रष्टाचार विरोधी मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? करेक्ट आंसर है इसका option number C, Uttarakhand. Details देख लो। तो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने एक भ्रष्टाचार विरोधी मोबाइल ऐप 1064 भ्रष्टाचार विरोधी मोबाइल ऐप लॉन्च किया। इसे सतर्कता विभाग द्वारा विकसित किया गया है ताकि लोगों के लिए भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायतों को सीधे अधिकारियों के पास दर्ज कराना आसान हो सके।
ऐप हिंदी और अंग्रेजी दोनों में उपलब्ध है और कोई भी ऐप या फोन के जरिए नंबर पर शिकायत दर्ज करा सकता है। सभी शिकायतों को ऐप के माध्यम से दर्ज किया जाएगा और डेटा के साथ साथ शिकायतकर्ता की पहचान को भी सुरक्षित रखा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारतीय वैज्ञानिकों ने हाल ही में डैश नामक भूत जैसी दिखने वाली एक नई आकाशगंगा की खोज की है। करेक्ट आंसर है इसका option number C, UVIT J twenty twenty two. Details देख लो। तो इंडियन साइंटिस्ट ने भूत जैसी दिखने वाली गैलेक्सी डिस्कवर की है। भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान के वैज्ञानिकों के साथ साथ फ्रांस के वैज्ञानिकों ने पैराबैंगनी that is ultraviolet imaging telescope का उपयोग करके इस आकाशगंगा की खोज की है। आकाशगंगा का नाम UVIT J twenty twenty two रखा गया है। यह लो डिस्क डेंसिटी के कारण भूत की तरह दिखती है। यह लगभग 136 मिलियन प्रकाश वर्ष दूर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व होम्योपैथी दिवस 2022 की थीम क्या है? करेक्ट आंसर है इसका option number D, people's choice for wellness. Details देख लो। तो होम्योपैथी और चिकित्सा की दुनिया में इसके योगदान के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए हर साल 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथी दिवस मनाया जाता है। यह दिन जर्मन चिकित्सक doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann की जयंती का प्रतीक है, जिन्हें होम्योपैथिक नामक वैकल्पिक चिकित्सा प्रणाली के संस्थापक माना जाता है। 2022 के लिए थीम है people's choice for wellness. Last question देख लो आज के सेशन के लिए। तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने किस विश्वविद्यालय में भीमा भोई चेयर स्थापित करने का निर्णय लिया है? करेक्ट आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, दोनों बी और सी, यानी गुरु घासीदास विश्वविद्यालय और दिल्ली विश्वविद्यालय। डिटेल्स देख लो। तो यूजीसी ने दो केंद्रीय विश्वविद्यालयों में भीम भोई चेयर स्थापित करने का निर्णय लिया है। ये विश्वविद्यालय हैं दिल्ली विश्वविद्यालय और छत्तीसगढ़ में गुरु घासीदास विश्वविद्यालय। भीम भोई को संत कबीर के नाम से जाना जाता है। वह महिमा धर्म के समर्थक थे, जो उड़ीसा और आसपास के राज्यों में प्रचलित एक धर्म है। वह महिमा स्वामी महिमा गोसाई के भक्त थे, जिन्होंने महिमा धर्म की स्थापना की थी। क्विकली डिस्कस कर लेते हैं आज के सेशन की समरी को। तो यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है कि अटल इनोवेशन मिशन एम को मार्च 2023 तक जारी रखा जाएगा। The Maverick Effect book Harish Mehta ने लिखी है। नेशनल सेफ मदरहुड डे 11 अप्रैल को मनाया जाता है। इनिशिएटिव अवसर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने शुरू किया। यूएन जनरल असेंबली ने रेजोल्यूशन पास किया कि ह्यूमन राइट्स काउंसिल से रशिया को सस्पेंड किया जाए। National remote sensing centre ISRO ने भुवन आधार पोर्टल के लिए यूआईडीएआई के साथ एमओयू साइन किया। 1064 anti corruption mobile app Uttarakhand ने लॉन्च किया। इंडियन साइंटिस्ट ने घोस्ट लाइक गैलेक्सी डिस्कवर की है, इसका नाम रखा गया है UVIT J twenty twenty two.
वर्ल्ड होम्योपैथी डे 2022 के लिए थीम है पीपल्स चॉइस फॉर वेलनेस। और यूजीसी दिल्ली यूनिवर्सिटी और गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी छत्तीसगढ़ में भीम भोई चेयर स्थापित करेगा। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की सातवीं वर्षगांठ कब मनाई गई? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान 2021 किसने जीता है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। हमारे दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I will see you in my next session.